स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। और आज से हम लोग मई का राशिफल देना स्टार्ट कर रहे हैं। मेष से मीन तक का राशिफल मैं आपको दूंगा, एक एक करके सारी वीडियोस आपको अपलोड करके दी जाएंगी। वीडियो को अंत तक देखिएगा और अगर आपको कहीं पे भी कोई चीज़ समझ में नहीं आए तो आप कमेंट करके ज़रूर मेरे को बताइएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा। साथ साथ शुरुआत हम लोग करेंगे कि कौन कौन से त्यौहार मई के महीने में पड़ेंगे। तो सात मई दो हज़ार इक्कीस को वरुथिनी एकादशी रहेगी, ग्यारह मई को वैशाख कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि रहेगी, चौदह मई को अक्षय तृतीया रहेगा और छब्बीस मई को वैशाख पूर्णिमा, बाईस मई को मोहिनी एकादशी तिथि तथा चौबीस मई को उपनयन संस्कार का मुहूर्त चौदह, तेरह, सोलह को रहने वाला है। वहीं अगर आप गृह प्रवेश करने की सोच रहे हैं तो सात मई, आठ मई, बारह, इक्कीस मई को आप नवीन गृह प्रवेश यहाँ पर कर सकते हैं। वहीं अगर आप व्यापार शुरू करने की सोच रहे हैं तो चौदह, इक्कीस, छब्बीस, तीस मई को आपके लिए ये बहुत अच्छा मुहूर्त यहाँ पर रहेगा, जिसमें आप अपना कोई भी कार्य यहाँ पर स्थापित कर सकते हैं। तो वीडियो अंत तक देखिएगा क्योंकि हर वीडियो में आपको कुछ ना कुछ नया आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि ग्रहों की क्या स्थिति इस समय चल रही है। तो अगर हम केतु की ट्रांजिट की बात करें तो केतु चल रहे हैं वृश्चिक राशि के अंदर, वहीं राहु चल रहे हैं वृषभ राशि के अंदर और शनि जो है वो कैप्रिकॉर्न के अंदर हैं और वहीं पर वीनस की जो स्थिति है वो शुरुआती चार मई दो हज़ार इक्कीस को वृषभ राशि में जाएंगे और अट्ठाईस मई को वो जेमिनी में जाते हुए यानी कि आपको दिखाई देंगे और ये वहाँ पर ये बाईस जून तक वहाँ पर रहेंगे। वहीं जुपिटर जो है वो कैप्रिकॉर्न में है और साथ साथ मरकरी की जो स्थिति है यानी कि बुध की जो स्थिति है वो जो है वो अभी ट्रांजिट करेंगे वृषभ राशि के अंदर एक मई दो हज़ार इक्कीस को। उसके बाद वो जेमिनी में जाएंगे छब्बीस मई दो हज़ार इक्कीस को। तो बहुत सारे उथल पुथल जो है वो अगले महीने आपको देखने को मिल रही है। वहीं मार्स जो है वो अभी जेमिनी में चल रहे हैं, चौदह अप्रैल से दो जून तक वहीं रहेंगे और दो जून को वो कैंसर में जो है वो ट्रांजिट कर जाएंगे। वहीं सन जो है वो अभी चल रहे हैं एरीज में, तेरह अप्रैल को वहाँ पर आए थे और उसके बाद वो चौदह मई दो हज़ार इक्कीस को टॉरस में चले जाएंगे और पंद्रह जून तक वहीं पर रहेंगे। तो ये हमारे ग्रह गोचर की स्थिति आपने देखी। शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ कि मेष राशि वालों का ये महीना कैसा जाने वाला है। देखिए, अगर शुरुआती दौर की हम बात करें तो पूजा पाठ, स्पिरिचुअल चीज़ें बढ़ती हुई दिखाई देंगी और उसका बहुत पॉजिटिव असर आपको देखने को मिलेगा। परिवार का माहौल बहुत बढ़िया रहेगा और आपका झुकाव भी अध्यात्म की तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। घर में सुख शांति होगी, आपसी सहयोग बढ़ेगा, जिससे जो पुराने विवाद थे या कहीं पर कोई मनमुटाव चल रहा था आपस में तो वो सुलझता हुआ आपको दिखाई देगा।
यहाँ पर रिश्ते मजबूत होंगे और वैसे तो कोरोना का काल चल रहा है, लेकिन फिर भी आप कुछ आउटिंग कर सकते हैं, जैसे खाना खाने बाहर चले गए या इस तरह की चीज़ें आप कर सकते हैं। आ, अगर हम यहाँ पर व्यापार को देखें तो व्यापार में काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ आपको प्राप्त होती हुई दिखाई देंगी और कुछ नए अवसर भी आपको यहाँ पर प्राप्त हो रहे हैं। इसलिए बिल्कुल तैयार रहें कि आपका जो दिन है वो बहुत अच्छे यहाँ पर स्टार्ट होने वाले हैं। आ, जो भी रिजल्ट्स की तैयारी आप लोग कर रहे थे या मतलब कंपटीशन की तैयारी अगर आप कर रहे थे तो उसमें पॉजिटिविटी आपको देखने को प्राप्त हो सकती है। नौकरी के नए सुनहरे अवसर प्राप्त होंगे। आ, बस ध्यान इस बात का आपको रखना है कि जो भी अवसर आपको प्राप्त हों वो नौकरी में तब्दील होने चाहिए, क्योंकि अगर आपने कहीं पे भी चूक कर दी तो स्थितियां खराब आपके एंड से होंगी। यानी कि अगर आपके ने जरा सी भी लापरवाही करी तो आपको प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। बड़े निर्णय लेने से पहले बहुत ज़्यादा सोच विचार करने की आवश्यकता रहेगी। मनचाही नौकरी के मिलने की बहुत चांसेस हैं और जो कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनका जो मनोबल है यहाँ पर काफ़ी बढ़िया होता हुआ दिखाई दे रहा है। पढ़ाई जो कर रहे हैं बच्चे पिछले एक डेढ़ साल से, उनका पढ़ाई में मुझे लगता है कि उतना मन नहीं लगेगा अभी भी, क्योंकि ऑनलाइन पढ़ाई से वो ऊब चुके हैं और अपनी जो एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ हैं उसमें वो उनका ध्यान ज़्यादा रहेगा। लेकिन बच्चों, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि अपनी पढ़ाई की तरफ पूरा ध्यान लगाइए, क्योंकि कोरोना टेम्परेरी है, आपका जो कैरियर है वो बहुत ज़्यादा मूल्यवान है। आ, मैंने जैसे शुरू में कहा कि प्रतियोगिता जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा समय रहेगा, आ, लेकिन जो पिछली फ्रस्ट्रेशंस रही हैं आपकी, उनको अगर आप हावी करके चलेंगे तो मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत दिक्कतें आपको ज़रूर आएंगी। इसलिए पुरानी बातों से निकल कर, क्योंकि समय ऐसा है कि अगर आप पुरानी बातों से निकल कर आगे चलेंगे तो स्थितियाँ बेहतर आपके लिए होंगी। अगर आपकी लव लाइफ की <clears throat> बात यहाँ पर मैं करूँ तो रिश्ता मजबूत होने के कगार पर रहेगा और जो भी बातें छिपाई आपने या मैं कहूँ कि आ, कुछ ऐसी बातें हुई जिसमें आप एक दूसरे को भरोसा नहीं दे पाए, वो मतभेद आपके सुलझते हुए दिखाई देंगे और जो आपके आपसी प्रॉब्लम्स थी वो आपकी यहाँ पर सॉल्व आउट होती हुई दिखाई देंगी। आ, जो आ, प्रेम संबंधों को आप छुपा रहे हैं, हो सकता है कि वो सामने आ जाए और जिससे परिवार में कुछ खटास आ सकती है, थोड़ी डांट आपको पड़ सकती है, तो उसके लिए भी आप लोगों को तैयार रहने की आवश्यकता है। जो लोग अभी यंग हैं उनके लिए ठीक रहेगा स्वास्थ्य, लेकिन चिंता के विषय है क्योंकि कोरोना का काल अभी समाप्त नहीं हुआ है और दूसरी लहर अभी अपने पीक पर है। तो इसलिए मैं ये कहूँगा कि आ, किसी भी तरह की लापरवाही आपको परेशानी में डाल सकती है, इसलिए अपने आप को थोड़ा-सा सजग रखिए। अगर कहीं पे भी आपको लगता है कि कुछ लक्षण आपके अंदर आ रहे हैं, कोरोना जैसी स्थिति है, भगवान ना करे, तो तुरंत उसकी जांच आपको यहाँ पर करानी होगी। हालांकि ये महीने में आपकी बुद्धि बहुत अच्छी रहेगी और आपको शानदार उपलब्धियाँ प्राप्त होंगी। और अगर आप यहाँ पर मकान इत्यादि खरीदना चाहते हैं या इन्वेस्ट करना चाहते हैं, उसमें बहुत अच्छा रहेगा। और यहाँ पर पैतृक संपत्ति के अगर कोई विवाद आपके चल रहे थे तो वो भी यहाँ पर समाप्त होते हुए दिखाई देते हैं और फुल कॉन्फिडेंस के साथ आप नई भूमि में भी इन्वेस्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और बहुत अच्छे जो मनचाही एक लैंड होती है, मनचाहा एक मकान होता है, उसमें आपकी स्थिति बेहतर होती हुई मुझे दिखाई दे रही है। संतान उत्पत्ति के लिए भी ये समय रहेगा। संतान से काफ़ी उम्मीदें हैं आपको, तो उनकी उस उम्मीदों पर वह खरे उतरेंगे, उनको कुछ अच्छी उपलब्धि मिल सकती है। और इस बात के बहुत अच्छे परिणाम दिख रहे हैं कि अगर प्रशासनिक जॉब या सरकारी नौकरी के लिए वो प्रयासरत हैं तो उनको शानदार आउटकम यहाँ पर प्राप्त होता हुआ दिखाई दे रहा है। सामाजिक गतिविधियों में आपकी नई ऊंचाइयां आप प्राप्त करेंगे। राजनीतिक कैरियर अगर आपका है तो शानदार रहने वाला है <clears throat> और आप पूरी तरह से निरंतरता के साथ आगे बढ़ते हुए मुझे दिखाई दे रहे हैं। काफ़ी हद तक मंगल का चतुर्थ और छठे भाव में पड़ने के कारण आप काफ़ी हद तक एनर्जेटिक रहेंगे और शत्रुता जो लोग आपसे रखते हैं उनको आप करारा जवाब इस महीने मुझे लगता है आप देते हुए दिखाई देंगे। ये महीना आपके लिए कई मायनों में अच्छा रहेगा, लेकिन इस चीज़ पे थोड़ा सा आपको ध्यान इस बात का रखना है कि कोई भी कार्य करने से पहले अपने मास्टर प्लान को तैयार करें, साथ-साथ अपने जो फैक्ट्स हैं उन्हें मजबूत करें। किसी के ऊपर अंधविश्वास ना करें, क्योंकि अंधविश्वास करना आपको महंगा पड़ सकता है। लक्ष्य को प्राप्त करते समय आपको किसी भी तरीके की अगर हेल्प चाहिए तो वो हेल्प भी आपको ध्यानपूर्वक ही लेनी है। किसी तरीके का हो सकता है जब आदमी ऊंची ऊंचाई पर होता है तो बहुत सारे चापलूस किस्म के लोग उसके साथ जुड़ जाते हैं। उस चीज़ों से आपको बहुत ज़्यादा सावधान रहने की आवश्यकता है। कुल मिलाकर ये महीना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपके लिए ये का कैरियर में काफ़ी नई ऊंचाइयां आपको दे सकता है। कैसी लगी आपको ये वीडियो ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। अगली वीडियो में हम बात करेंगे वृषभ राशि की। तब तक अपना ध्यान रखें और सैनिटाइज़र और मास्क का प्रयोग ज़रूर करें। धन्यवाद।